दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Gazab Samachar में। दोस्तों आपको प्रतीक सहजपाल और Shamita शेट्टी पसंद है या फिर Divya Agrwal और Nishant Bhatt? आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर अपनी राय जरूर दें। जी हम आपको बता दें कि live feed में देखने को मिल रहा है कि यहाँ Nishant Bhatt और Divya Agrwal ने Shamita शेट्टी और प्रतीक सहजपाल पर कई सारी बड़ी बातें कही हैं। जी हाँ, यहाँ सबसे पहले बात करते हैं प्रतीक सहजपाल की। तो प्रतीक सहजपाल के बारे में यहाँ Nishant Bhatt कहते हुए नजर आ रहे हैं कि वो जो है कहीं ना कहीं मेरे से जेन्युइन दोस्ती मानता है और मैं भी उसकी इस दोस्ती की कदर करता हूँ। उसकी और मेरी रात में बात हुई थी, उसने मेरे से कहा था कि भाई तूने जो किया है मुझे उस पर कोई संदेह नहीं है, मुझे उस पर कोई तेरे से नाराज़गी नहीं है, क्योंकि यहाँ तेरे से काफ़ी बड़े-बड़े धुरंधर आए और वो चले गए। जो तूने किया है कुछ ना कुछ तो किया है कि तू यहाँ अभी तक टिका हुआ है और मुझे उस पर तेरे से कोई ग्रज नहीं है। अगर तूने बिचिंग की है तो उसमें मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मैं मेरे दोस्त को आगे बढ़ते हुए देखना चाहता हूं और मैं तो ये जेन्युइनली दोस्त मानता हूं। इस पर यहाँ Nishant Bhatt कहते हुए नजर आ रहे हैं कि मैं भी उसे अब जेन्युइनली दोस्त मानता हूं। वहीं यहाँ Divya Agrwal कहती हुई नजर आ रही है कि फिर अगर वो अच्छे से खेल रहा है तो उसे यहाँ तीन साल पुरानी बात नहीं उठानी चाहिए थी, उसे जो तेरे साथ है उसे सबके साथ होना पड़ेगा। वहीं बात करें Shamita शेट्टी की, तो Shamita शेट्टी के बारे में यहाँ Nishant कहते हुए नजर आ रहे हैं कि उसने तेरे अंडरगारमेंट्स की जो बात थी वो जकड़ ली जिस तरीके से मीडिया ने कही थी, लेकिन कहीं ना कहीं उसने भी मूस के बारे में कई सारी ऐसी बातें, उसके अंडरगारमेंट्स और उसके प्राइवेट पार्ट्स के बारे में ऐसी बातें की थी जो कि यहाँ कैमरे पर नहीं की जा सकती है। लेकिन इसके बावजूद भी वो जो है किस तरीके से सीधी और हम जो है किस तरीके से मक्कार और निकम्मे घोषित कर दिए गए हैं, मुझे ये समझ नहीं आ रहा है। जिस पर यहाँ Divya Agrwal भी उनका साथ दे रही है और कह रही है कि जिस तरीके से वो घमंड और जिस तरीके से वो बातें दिखाती है, जिस तरीके से उसने मेरे और राकेश के रिश्ते पर स-, सवाल उठाए थे, उस पर मैंने उससे कुछ नहीं किया था, जबकि यहाँ वरुण ने मुझसे आकर सीधा-सीधा बोल दिया था उसके सामने कि तुमने जो है हमारे रिश्ते पर सवाल उठाए हैं, लेकिन हमने उससे कुछ भी नहीं कहा था। तो उसे भी कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें फॉरगेट करनी होंगी अगर उसे खुद अच्छा बन के रहना है या खुद अपनी अच्छाई दिखानी है। तो बहरहाल दोस्तों, इस पर आपकी क्या है राय, आपके क्या है विचार, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर अपनी राय जरूर दें। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलें।